हम एक सच्चे लीडर को भूल रहे हैं उन्हों नहीं हमारे अंदर का जोच बाहर लाया उनका ही आज जनम दिन है और वो लीडर के बारे में आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं उनके बारे में जानने के लिए वीडियो के अंद तक आमारे साथ जुड़े रही है मैं हुशाईना, मैं हुमानो, तो आप सब को स्वागत है फ्रेक्टी चैनल में तो चल यह वीडियो के अंदर चलते हैं वीर की मृत्यो या फिर इंडिपेंडेंच या फिर फ्रीडम यह सब अगर हमने सोच के देखा तो हमें एकी चीज़ याद को आता है जो है यह फ्रीडम की कारण अहिमसा है या फिर या फिर हमारे अंदर का जोश अगर हम ऐसे हम को भी पूछेंगे तो इसका एंसर अहिमसा नहीं है बलकि हमारे ब्लड में मिला हुआ जोश है और यह जोश को और वो भी इंडियन पीपल के जोश को पहले पहले नेताजी सुबस्चन रबोश ने ही बाहर लाया था लेकिन इतने ब्रे सोल्जर को इंडियन गवर्मेंट क्यों एक क्यों नेताजी सुबस्चन रबोश को वार क्रिमिनल कह रही है और एक ब्रे सोल्जर को एक क्रिमिनल बोलना बहुत ही बड़े गलत बात लेकिन यह सब सुनकर भी हम क्यों शान बेटे हैं तो बहुत जनों ने मुझसे पूछा कि आप नेताजी सुबस्चन रबोश के ब्यूटिफुल हिस्ट्री के बारे में एक वीडियो बनाएं इसलिए मैं यह वीडियो बना रहा हूँ तो हम सब को नेताजी सुबस्चन रबोश का हिस्ट्री जानना बहुत इंपॉटन्ट है क्योंकि सुबस्चन रबोश के यह हिस्ट्री में बहुत सारे मिस्ट्री चुपे हैं और यह सब जानना हमारे लिए बहुत इंपॉटन्ट है तो चलिए अब हम देखते हैं कि नेता जी सुबाश संद्र बोश को क्यों मार रहे हैं एक इंसान मात्मा गांधी को आकर पूछता है कि हम अहिम साथ को फॉलो करके हम बृतिश को इंडिया से नहीं भगा सकते और इसकी कारण वह आदमी को आपमा गांधी के साथ जगड़ा हो जाता है और वह आदमी थे नेता जी सुबाश संद्र बोश और उन्होंने कहा कि अगर हम अहिम साथ फॉलो करेंगे तो बृतिश हमारे देश को बिकारियों की देश बना देगी सिर्फ आप मुझे कुछ सोल्जर्स और यंग्स्टर्स को मेरे पास भेजिये मैं उनका जोश निकाल कर बृतिश के अगींस्ट फाइट करूंगा एसे कहते हैं नेताजी सुबाश संद्र बोश और अब हम ऐसे करेंगे तो हमें विक्ट्री भी मिलेगी ऐसे सुबाशन रबोश कहते हैं फिर मात्मा गांधी पुछते हैं कि यह सब तू कैसे कह रहा है तभी नेताजी ने कहा कि 20,000 ब्रिटिश सोल्जर्स पूरे इंडियन्स पर रूल कर रहे हैं जो है 31 क्रोड जैसे हाती को अगर हमने चेंड से बाणके रखा तो हाती को लगता है कि हम इसे तोड नहीं सकते हैं लेकिन हमें ही पता है कि हाती की सब्टी वह चेंड को भी तोड़ करने कह सकते हैं वह ही है इन्डिया के साथ में करूँगा एसे सुबस्ट अंद्र बोस करते हैं और महात्मा गांधी करते हैं कि नहीं इंडिया की फ्रीडम अहिम सासे आनी चाहिए फिल सुबस्ट अंद्र बोस करते हैं कि आप आपका काम देखो मैं मेरा काम देखता हूं ऐसे गांदी जी से ही वह चैलेंज करके आ रहे हैं आप समझ लीजिए कि उस टाइम में इंदिया की स्टेट्स अपके स्टेट्स जैसे नहीं थे तब वह चन्नाई को आते हैं जो तब ही मेडरास था मेड्रास को आकर सुबस्ट अन्रबूस कहते हैं कि यही है मेरा प्लान कौन-कौन मेरे साथ आ रहा है जैसे आप सब को पता है कि तमिल वालों को बहुती वीरता है इसलिए सब ने कहा कि आप के पीछे हम सब लोग आएंगे ऐसे ही नेता जी हर एक स्टेट को जाकर पूछते हैं लेकिन उन्हें हर एक स्टेट में एक फेलियर मिला इसलिए वापस वह तमिल नाडू को आते हैं उस टाइम में तमिल नाडू बहुती बड़ा था उसी टाइम में महात्मा गांदी के पार्टी में जो जो कॉंग्रेश में थे वह सब नेताजी के अगेंच वहा चन्नाई में प्रोटेस्ट कर रहे थे इसे ही सुबस्चंदर बोस क्या क्या प्लान बोलते हैं वह सब महात्मा गांदी के लो स्पाई काम करते हैं इसलिए सुबस्चंद्र बोस कहते हैं कि मैं तमिलनाडू में अब काम नहीं कर सकता इसलिए मैं विधेश जा रहा हूँ इस टाइम इंडिया में नहीं बल्कि फॉरिंग कंट्रीज को जा रहे हैं सुबस्चंदर बोस बहुत सारे कंट्रीज को गए जैसे हम सबको पता है कि वह जापैन को भी गए थे और सुबस्चंदर बोस जन्मनी को भी गए और उन्होंने वहाँ हिटलर को भी मीट किया और हिटलर और जापैन ने भी सुबस्चंदर बोस को हल्प किया और यह आग्रिमेंट को आग्री करके हिटलर और जैपैन यह दोनों देश सुबास्चंदर बोस को वेपन्स देते हैं और इसमें ज्याला भाग हिटलर को था अब नेता जी सोचते हैं कि हम अब वेपन्स में बहुत स्ट्रॉंग बन गए हैं अब हमें सेना में स्ट्रॉंग होना पड़ेगा फिर सुबास्चंदर बोस जो जो इंडिया से सुबास्चंदर बोस को हेल्प कर रहे थें उनको वह लेटर बेज़ते हैं कि मुझे ब्रिटिश के आगेंग्स फाइट करने के लिए सेना चाहिए इसलिए अलग-अलग जगों से बहुत सारी लोग रिवर या फिर सी से सुबास्चंदर बोस के पास जा रहे थें और सुबास्चंदर बोस ने उन सब को सीक्रेटली मिलिटरी प्राक्टिस दी और यह सब के कारण ब्रिटिश को अब वेपन सप्लाई नहीं हो पारे इसके कारण ब्रिटिश ने सोचा कि हमें अब सुबास्चंदर बोस को मारना चाहिए फिर हमें वेपन सप्लाई होंगे और फिर भी ब्रिटिश सुबास्चंदर बोस को कुछ नहीं कर पाए ऐसे ही इंडिया में टाइम बदलते आया और पेले जैसे अहिंसा में जोशता वह सब अब कम होकर अब ब्रिटिश के अगेंस्ट वाइनलेंच बढ़ाना इसमें सबका जोश ज्यादा हो गया यानि की गांदी जी का गलोरी कम हो गया और सुबास्चंदर बोस का गलोरी बढ़ा हो गया और यह हो चेंज महादमा गांदी के फालोर्स को पसंद नहीं आया इसलिए उन्होंने सोचा कि जब सुबास्चंदर बोस इंडिया को आएंगे तब हम उन्हें ब्रिटिश के पास पकड़ा देंगे और इनका प्लान ठीक से इंप्लिमेंट हो गया इन्होंने सुबास्चंदर बोस को ब्रिटिश के पास पकड़ा दे दिया है फिर ब्रिटिश ने नेता जी को जेल में डाला फिर भी हमाले ग्रेट हीरो वहां से बचकर निकले फिर जेल से बाहर निकलने के बाद वह ब्रिटिश के साथ एक यूद लड़ते हैं और उसमें ब्रिटिश को बहुती बड़ा लॉस हुआ और इसके कारण अगर हिस्ट्री में ऐसे लिखेंगे कि ब्रिटिश इंडिया के वीर्त से हाग गया तो हिस्ट्री हमें भाग नहीं देगी इसलिए ब्रिटिश ने डिसाड़ किया कि हम एसे कह देंगे कि हम इंडिया को इसलिए छोड़ की जा रहें क्योंकि अहिमसा ने ब्रिटिश को हरा दिया और नेता जी को यूजलेस कर देते हैं एसे ब्रिटिश ने सोचा और इसके कारण ही वापस सब पहले येशा हो गया और सब लोग सोचते हैं कि यहां में सुबाश्चंद्र बोश को मारना चाहिए फिर सुबाश्चंद्र बोश को वर क्रिमिनल यह नाम भी दिया जाता है और जैसे यह टाइम में नेताजी स्ट्रवल कर रहे थे और उन्हें विधेश भी जाना है और उनका सर नीचे जुकना नीच चाहिए यह दोनों को बचा कर वह जापन को गए और उसी टाइम में सारे क्रेडिर्स गांदी जी को दिया जाता है और सुबाश्चंद्र बोश यूजलेस हैं ऐसे कर देते हैं और जैसे सुबाश्चंद्र बोश जापन गए थे हैं और जब वह वापस आ रहे थे तो प्लीन क्राश होकर वह मर गए ऐसे भी एक थियरी है यह नेताजी ने प्लाइन किया है या फिर जापन ने प्लाइन किया है यह अब तक एक्मिस्ट् नेताजी का बर्द कैसे था नेताजी के स्पाउस कौन-कौन थे और नेताजी को हम क्यों भूल गए यह सबी के बार में देखेंगे अगर आपने यह पॉइंट किया रहेगा तो आपको समझ्झा आया रहेगा कि गांदी जी और नेताजी के बड़े में सबसे ज्यादा इस इसे भी अच्छे एक ग्रेट लीडर उनका बड़े हमकी उनसे भी ग्रैंड ली सेलिबरेटने कर रहे हैं और हमारी गवर्मेंट भी इसके लिए कोई स्टेप्स नहीं ले रही है क्यों है यह पार्श्यालिटी यहां हमें सामझ लेना चाहिए जर्मनी के हिसाब से गए तो हम टेररिस्ट यही है अगेंस्ट फाइट करने वालों के लिए रिवर्ड अहिमसा के कारण ही इंडिया फिल्डम भाई है सुभा शंद्रबोस ने कुछ नहीं किया है यह फेक स्टोरी को हमें भूलना चाहिए और हमें इंडिया का असली हिस्ट्री क्या था इसके बारे में जानना चाहिए अगर जासी की रानी और बाजिरव पेश्वा किसी के अगेंस्ट फाइट करेंगे तो वह सही लेकिन अगर सुभा संद्रबोस फाइट करेंगे तो क्या वह गलत है अगर आप सोचते रहेंगे कि अहिमसा की वज़े से ही इंडिया को फिल्डम मिल गया है अहिमसा की कारण नहीं बलकि इंडिया में एक सूपर पवर था जिसके कारण ब्रीटिश को अपना हाथ फेला कर भागना पड़ा और यह सच ज्यादा लोगों को नहीं पता और यह सबका रीजन है विदेश और इंडिया यह दोनों के बीच का अगरिमेंट क्यों मह महात्मा गांदी का स्टाची बना कर फॉरिंग में सेलिब्रेट कर रहे हूं बलकि असली वोर्य नेता जी है यह सब सोचना है तो हमें पॉलिटिक्स पता होना चाहिए ठीक है नेता जी कब बॉन हुए 23. जैन्वरी 1897 को ही सुबास्चंद्र बोस कटक में पैदा हुए शुबास्चंद्र बोस नेताजी सुबास्चंद्र बोस जानकी नात भोस और प्रभावती बोस के नाइन्थ सन थे सुबास्चंद्र बोस जो एक हिंदू बेंगल फैमिली था शुबास्चंद्र बोस को आट भाई थे और छे बहन थे शुबास्चंद्र बोस के पापा एक बहुती बड़े वकिल थे और शुबास्चंद्र बोस की मा एक डिवोटी थे शुबास्चंद्र बोस को तक का जो प्रोटेस्टेंट यूरोपियन स्कूल है वहाँ ही शुबास्चंद्र बोस पड़े और 1902 में रेवन्शों कॉलजीट स्कूल यहां उन्हों ने अपना हायर एडुकेशन खतम किया और नेताजी शुबास्चंद्र बोस स्वामी विव भरा पड़ा था फिर वह प्रेसिडेंशी को पड़ने गए तब वह सी एफ ओटन यह टीचर ने जब इंदिया के बारे में गलत बोल दिया तब शुबास्चंद्र बोस को बहुत गुश्चा आकर उन्हें मारने चले गए इसके कारण वह कॉलेज बहुत ही बड़ा चुबास्चंद्र बोस के पारेंट्स कहने के कारण वह लंडेन आइसी एस पड़ने जा रहे हैं और तब वह फोर्थ रैंग आए 1919 तक शुबास्चंद्र बोस फ्रीडम फाइटर नहीं थे लेकिन उनके अधने इंडिया के बाद में पाट्रियाटिजम बहुत था जुवालियन वाला बाग यह इंसिडेंट के कारण ही शुबास्चंद्र बोस फ्रीडम फाइटर बने एसे भी हम कर सकते हैं जुवालियन वाला बाग यानि कि क्या यह भी हिस्ट्री में एक बहुत ही बड़ा इंसिडेंट है 1919 अमरित सर में जुवालियन वाला बाग यह जगे में जब सारे पीपल एक मीटिंग में थे तब ब्रिटिश के सोल्जर्स ने हर एक साइड से घेर कर वह पीपल को बिन कारण शूट किया यह इंसिडेंट के कारण सारे इंगियन फ्रीडम फाइटर्स के अंदर एक जोश उटाया और यह ही कारण के लिए शुबास्चंद्र बोस ने डिस की इंडिया के फ्रीडम के लिए ब्रिटिश के अगिंस्ट फाइट करना चाहिए 1921 में सुबास्चंद्र बोस इंडिया आते हैं फिर ही उनका मृत्यू का स्टोरी चालू होता है जो हमने स्टार्टिंग में कह दिया था तो आज का हमाना यहां इंट्रेस्टिंग और एक प्यूटिफुल वीडियो यहां एक अच्छी एंडिंग में खतम होता है अगर आपको बास्चंद्र बोस के मिस्टरी के बारे में और कुछ पता है तो मुझे कमेंट कर सकते हो और हमारे इंस्टाग्राम पेज में मुझे मैसेज करकर मुझे बता सकते हो और भूलना मत हमा झाल